Hey, hi everyone. Uh, we are meeting almost after uh, 10 days I think. Last video मैंने आपको बताया था कि हम एक compass series स्टार्ट करने वाले हैं in which we will tackle each and every subject कि आपको किस डायरेक्शन में किस सब्जेक्ट को लेके कैसे चलना है। बट uh, चूँकि पिछले एक हफ्ते से तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी, सो वीडियो रिकॉर्ड करना बहुत मुश्किल हो रहा था। इनफैक्ट अभी भी मैं वीडियो को बहुत रात में रिकॉर्ड कर रहा हूँ, दो ढाई बज रहा है, because I know कि this period is very crucial for you and you don't have much time left with you. So let's start this lecture. And सबसे पहले हम economy की ही बात करते हैं, because I think कि चाहे आप प्री की बात करो या फिर मेंस की बात करो, economy is the backbone of your selection. And I will justify this line कि economy बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है। इनफैक्ट इस compass series में हम रिसोर्सेज क्या आपको यूज़ करने हैं इस पर बहुत ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे, because I think कि सबको पता है कि रिसोर्सेज क्या यूज़ करने हैं। और मैं रिसोर्सेज की बात भी करूँगा कि आप कौन-कौन से रिसोर्सेज यूज़ कर सकते हैं, बट मोस्ट इम्पॉर्टेंटली हमारा फोकस रहेगा कि आपको कोई पर्टिकुलर रिसोर्स कैसे पढ़ना है, कैसे उसको रेफ़र करना है, कैसे रीड करना है, कैसे रिटेन करना है, कैसे अंडरस्टैंड करना है, सो that जो भी कुछ आप पढ़ रहे हो उसका यूज़ आप प्री में भी कर पाओ प्लस मेंस में भी कर पाओ। नहीं तो नॉर्मली क्या होता है कि हम अपने प्री और मेंस की पढ़ाई को बहुत अलग-अलग रखते हैं, बहुत साइलोज में पढ़ाई करते हैं। बट अगर आप अपने प्री के नॉलेज को मेंस के लिए भी यूज़ करोगे ना, तो आपका रास्ता, आपकी ज़िंदगी बहुत ईजी हो जाएगी। अ, लेकिन यहीं पे economy में एक कन्फ्यूजन आता है। In fact I would say कि अ, कुछ लोग को डाउट होता है एंड डिल्यूजन में भी रहते हैं वो लोग, क्योंकि economy एज अ सब्जेक्ट आप देखोगे यहाँ पे प्री और अगर मैं मेंस की बात करूँ तो दोनों में क्वेश्चन का जो नेचर होता है बहुत अलग होता है, ड्रास्टिकली अपोजिट होता है। जहाँ पे आपको प्री में कंसेप्चुअल क्वेश्चन मिलेंगे, आपको करंट अफेयर बेस्ड क्वेश्चन मिलते हैं, वहीं पे आपको मेंस में एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन मिलता है। सो, यहाँ पे आप ये बोल सकते हो कि मेंस की प्रिपरेशन का रास्ता जो है वो प्रीलिम्स की प्रिपरेशन से हो के जाता है। पहले आप economy के कॉन्सेप्ट समझोगे, अपना बेसिक स्ट्रॉन्ग करोगे, उसके बाद ही आप उसको अप्लाई कर पाओगे मेंस में। नहीं तो मेंस में आप जो भी आंसर लिखोगे बहुत ही सुपरफिशियल लिखोगे। एंड एक बार आप कंसेप्ट समझ जाओगे इकोनॉमिक्स के ना, तो मेंस आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगा। प्रीलिम्स तो ऑलरेडी ईजी हो जाएगा नो डाउट, बट मेंस में जहाँ पे आप बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करते हो वो भी काफ़ी ईजी हो जाएगा। इस वीडियो के लास्ट में आप सभी के लिए एक रिवॉर्ड है। Reward for what? Reward for completion of the lecture, reward for your dedication, reward for your discipline, reward for your focus. क्योंकि बहुत लोग ऐसे होते हैं इनफैक्ट आज के टाइम पे जहाँ पे रील्स का ज़माना चल रहा है, अटेंशन स्पैन इतना ज़्यादा कम हो गया है ना कि अब 20-25 मिनट की वीडियो लोग देख नहीं पाते। सो जो लास्ट तक रहेंगे उनके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट रिवॉर्ड है and this will save you a lot of time. So let's begin the lecture.
How you have to deal with economy, चाहे हम प्री की बात करें या फिर मेंस की बात करें, you have to follow a single approach, single guided approach, so that come input दे के आप मैक्सिमम आउटपुट निकाल पाओ। एंड द रीज़न इज़ कि आपके पास अभी बहुत ज़्यादा वक्त नहीं है, आपका पाँच छः महीने में प्री हो जाएगा, आठ नौ महीने में मेंस होगा। सो, दो तीन साल का वक्त आपके हाथ में नहीं है कि आप बहुत आराम से सब कुछ धीमे धीमे करो। You have to be on your toes and जितना कम इनपुट दे के हम आउटपुट निकाल पाए उतना बेस्ट है। ये सिर्फ इकॉनमी पे अप्लाई नहीं होता है, किसी भी सब्जेक्ट में। Specially for economics I would say कि इकोनॉमिक्स के प्रिपरेशन का दो साइड है। आप कोई और सब्जेक्ट लोगे, जैसे मान लो हम POLITY लेते हैं, हम हिस्ट्री लेते हैं, यहाँ पे रिसोर्सेज मोर और लेस डिफाइंड हैं कि आपको ये रिसोर्स पढ़ना है। क्वेश्चन अब कितना आता है कितना नहीं आता ये थोड़ा डिबेटेबल है, बट एटलीस्ट हमको ये पता है हमारा रिसोर्स सॉर्टेड है। But when we take economics, यहाँ पे कुछ चीज़ें बहुत ही कंफ्यूजिंग है। But before talking about this confusion part, let us see कि इकॉनमी बैकबोन क्यों है आपके प्रिपरेशन का, why it should be prepared very thoroughly. It's a highly highly rewarding subject, क्योंकि यहाँ देखो नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस काफ़ी डिसेंट आते हैं। अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि over the period of year कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं। टाइप्स ऑफ क्वेश्चन भी आपको मोर और लेस सेम मिलते हैं। यहाँ पे हम प्री की भी बात कर रहे हैं, यहाँ पे हम मेंस की भी बात कर रहे हैं। And the last one is R O I, return on investment is extremely high for economics. Now first let us see number of questions. यहाँ पे हम ट्रेंड्स देखते हैं so that you can gauge the importance of the subject. यहाँ मैंने 2015 से लेके 2024 तक के क्वेश्चन को मैप किया है। 2015 में 24 क्वेश्चन पूछे गए, 16 में 26, 17 में 28, 18 में 23, 19 में 26, 20 में 23, 21 में 18, 22 में 17, 23 में 21 और 24 में 18। So on an average we can say कि इकोनॉमिक्स में हर साल आपको 18 से 19 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब यहाँ पे इकोनॉमिक्स की इंपॉर्टेंस देखने के लिए आप कट ऑफ देखो। 2023 में कट ऑफ 75.4 था, 22 में 88 पॉइंट समथिंग, 21 में 87 पॉइंट समथिंग, 20 में 92 पॉइंट समथिंग, 19 में 98 और 2023 में 21 क्वेश्चन पूछा गया था। डैट मीन्स कि 42 मार्क्स का सिर्फ इकोनॉमिक्स ही आया था और आपकी जो कट ऑफ गई थी वो 75.4 थी। नाउ देखो, मैं यहाँ पे ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप 18 के 18 क्वेश्चन सॉल्व कर लोगे, but here I want to show you ना कि क्या इंपॉर्टेंस है सब्जेक्ट की। आप 21 नहीं सॉल्व कर पाओगे, क्या हुआ, 15 सॉल्व कर लोगे, 14 सॉल्व कर लोगे, तब भी तो आप 28-30 मार्क्स स्कोर कर रहे हो ना। सो प्रीलिम्स को क्वालिफाई करने का रास्ता इकोनॉमिक्स से होके जाता है। You can't bypass this subject and you can't ignore this subject, चाहे हम प्री की बात करें या फिर मेंस की बात करें।
अब आप मेंस में देखो, मेंस में आपको इकॉनमी और एग्रीकल्चर मिला के पूछा जाता है क्योंकि एक ही डोमेन में आता है ये। 100 से 120 मार्क्स का क्वेश्चन आता है, मतलब 250 में से जो हाफ ऑफ द पेपर रहता है वो इकोनॉमी और एग्रीकल्चर का रहता है। नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस की बात करें तो 8 से 10 क्वेश्चन आता है। So here you can see ना कि सब्जेक्ट की क्या इंपॉर्टेंस है, बट जितना ये हाईली रिवॉर्डिंग है उतना ही ज़्यादा यहाँ पे इसको प्रिपेयर करने में कन्फ्यूजन होता है। एंड इस वीडियो में हम इसी पार्ट को डील करेंगे, यही जो डिलेमा है इसको एड्रेस करेंगे। सबसे पहली बात, delusional preparation. By saying delusional preparation I mean to say कि जब आप इकोनॉमी को प्रिपेयर करते हो तो यहाँ पे कई बार कई लोग ऐसे होते हैं कि वो प्री का बहुत अच्छे से पढ़े रहते हैं, प्री में उनका अच्छा खासा कमांड रहता है, तो उनके माइंड में ये चलता है कि हमारा प्री हो गया है तो हमारा मेंस भी हो जाएगा। But this is not the case, क्योंकि अगर आप इकॉनमी को एनालाइज किए होगे तो जैसा मैंने बोला ना कि प्री के क्वेश्चन बहुत अलग होते हैं, मेंस के क्वेश्चन बहुत अलग होते हैं। सो सिर्फ प्री की पढ़ाई से आप मेंस के क्वेश्चन को टैकल नहीं कर पाओगे। आपका एक कंसेप्ट बन जाएगा, आपका एक बेस बन जाएगा, बट बेस के ऊपर आपको बिल्डिंग बनानी होगी और उस बिल्डिंग को बनाने के लिए आपको मेंस के लिए अलग से तैयारी करनी पड़ेगी। मेंस के नोट्स, मेंस के पॉइंटर्स आपको प्रिपेयर करने होंगे। Second one is resource hunting, इसकी बात भी हम आगे करेंगे। And the third one is problem of three R, यही जो है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और अगर आपने इसको एड्रेस कर लिया तो इकॉनमी में आपको कोई प्रॉब्लम आएगी ही नहीं। थ्री आर क्या है? रीड, रिवाइज, रिमेंबर। कैसे हम पढ़ें, कैसे हम अंडरस्टैंड करें, पढ़ने के बाद कैसे उसको रिवाइज़ करें, और जब आप इफेक्टिवली रिवाइज़ करोगे तभी आप रिमेंबर कर पाओगे। अगर आपका ये वाला पोर्शन मिसमैच होता है ना तो रीड और रिमेंबर के बीच जो ब्रिज है वो आपका चल नहीं पाएगा। एक एक करके हम बात करते हैं। सबसे पहले डिल्यूजनल प्रिपरेशन। जैसा हमने बात किया कि जो प्री होता है उसमें इकॉनमी के क्वेश्चन बिल्कुल अलग होते हैं, वहीं जो मेंस होता है उसमें क्वेश्चन बिल्कुल अलग होते हैं। बट क्वेश्चन अलग अलग होने का मतलब ये नहीं होता कि आपकी पढ़ाई बिल्कुल अलग हो जाएगी। आपको इंग्लिश में सेंटेंस फॉर्म करने के लिए पहले अल्फ़ाबेट आना चाहिए ना, वही आप समझ लो कि आपको मेंस को आंसर करने के लिए पहले प्रीलिम्स का कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा, तभी आप मेंस में आंसर लिख पाओगे। इनफैक्ट तभी आप बेसिक रिसोर्सेज को पढ़ पाओगे, चाहे हम सर्वे की बात करें, चाहे हम बजट की बात करें, न्यूज़पेपर की बात करें, क्योंकि देखो ये सारे रिसोर्सेज जो हैं वो upsc के लिए नहीं है। सर्वे upsc वालों के लिए लिखा नहीं जाता है, बजट upsc वालों के लिए नहीं लिखा जाता है, बट आपको यहाँ से कंटेंट यूज़ करना होगा। भले ही ये सारे रिसोर्स upsc वालों के लिए नहीं है, बट आपको इनको upsc के लिए बनाना पड़ेगा। और इसी से रिलेटेड यहाँ पे जो सेकंड पॉइंट है, seems to be preparing but not actually. कोई भी टॉपिक हम पढ़ते हैं, कोई भी सब्जेक्ट हम पढ़ते हैं, कभी कभी हमको लगता है कि हम प्रिपेयर तो कर रहे हैं, बट जब तक आप पी वाई क्यूज़ नहीं देखोगे, जब तक आप पी वाई क्यूज़ को एनालाइज नहीं करोगे, आपको पता नहीं चलेगा कि आप upsc की लाइन पे सोच रहे हो या नहीं सोच रहे हो। For example let me show you something. ये देखो इकोनॉमिक सर्वे का चैप्टर नंबर एट है, employment and skill development towards quality. अब ये जो चैप्टर है, हो सकता है आप पढ़ो तो आपको समझ में ना आए कि क्या लिखा है, क्योंकि बहुत से यहाँ पे ग्राफ हैं, काफ़ी ट्रेंड यहाँ पे दिया गया है। बट अगर आपने upsc का पी वाई क्यू देखा होगा ना, तो आप इस सब्जेक्ट को upsc के लाइन पे सोच सकते हो, upsc PYQ के थीम्स पे यहाँ से कंटेंट निकाल सकते हो। एंड उसी का मैंने यहाँ पे एग्जांपल दिया है। इसी चैप्टर के बेसिस पे मैंने यहाँ पे क्वेश्चंस प्रिपेयर किए हैं और यहाँ पे सिर्फ इकोनॉमिक सर्वे की बात नहीं हो रही, ये तो सिर्फ एक एग्जांपल है। इस तरीके से आप किसी भी रिसोर्स को upsc के लाइन पे ला सकते हो। It is one of the most important document for your economic preparation. तो इसको हम डिटेल में भी देखेंगे, बट आई थिंक कि I am clear enough कि, अ, किसी भी चीज़ को सिर्फ पढ़ना और उसको upsc के हिसाब से पढ़ना, इन दोनों में डिफरेंस होता है। और आपको ये इंश्योर करना होगा कि कोई भी चीज़ आप पढ़ रहे हो तो सिर्फ नॉलेज बढ़ाने के लिए नहीं, अभी आपका टारगेट सिर्फ upsc है तो आप हर चीज़ को upsc के चश्मे से देखोगे। सो फर्स्ट आपकी जो प्रॉब्लम थी वो वे ऑफ प्रिपरेशन को लेके थी। Now the second thing is resource hunting. Economy में आपको हर दूसरे दिन कोई ना कोई नया रिसोर्स देखने को मिलेगा, बट यहीं पे ना मेन प्रॉब्लम आती है। शायद आपको याद होगा अगर आपने, अ, इकोनॉमिक सर्वे पढ़ा होगा पहले, तो इकोनॉमिक सर्वे 2016-17 ने एक टर्म यूज़ किया था जिसका नाम था पैराडॉक्स ऑफ प्लेंटी, या फिर इसको हम कहते हैं रिसोर्स कर्स भी कहते हैं, रिसोर्स कर्स। ये टर्म बेसिकली क्या होता है, अ, कुछ हमारे स्टेट हैं जो मिनरल रिसोर्स रिच हैं, for example Chhattisgarh, Jharkhand, Orissa, but despite being rich in minerals they lack socio economic indicator, बहुत गरीब हैं वो, इसीलिए यह है पैराडॉक्स ऑफ प्लेंटी। रिसोर्सेज तो हैं बट सोशियो इकोनॉमिक इंडिकेटर में वो नीचे आते हैं, and this is the paradox. Same चीज़ हम इकोनॉमिक प्रिपरेशन पे भी अप्लाई कर सकते हैं। हमारे पास मल्टीपल रिसोर्स हैं, बट इसके बाद भी बहुत मुश्किल होती है आपको ये डिसाइड करने में कि कौन सा रिसोर्स पढ़ें। कोई आप ए रिसोर्स पढ़ोगे तो आपको लगेगा कि बाकी लोग बी पढ़ रहे हैं, आप बी पढ़ोगे तो देखोगे कि सी ज़्यादा फेमस हो रहा है। सो, जब तक आप रिसोर्स के लिए हंटिंग करते रहोगे, I would say कि आपकी हंटिंग होगी। एंड इकोनॉमी में आपको ये समझना पड़ेगा कि economy is a conceptual subject. यहाँ पे concept book by book, page by page, teacher by teacher बदल नहीं सकते हैं। अगर किसी एक टीचर से आपको रेपो रेट का कॉन्सेप्ट समझ में आता है, आपको ओपन मार्केट ऑपरेशन समझ में आता है, आपको इन्फ्लेशन समझ में आता है, तो आपको उन्हीं टीचर को फॉलो करना है, उसी बुक को फॉलो करना है। कभी भी रिसोर्स के पीछे बिल्कुल भी मत भागना। और कंसेप्चुअल सब्जेक्ट में फ़ायदा ये होता है कि रिसोर्स मान लो पुराना भी हो जाता है तब भी वो सिग्निफिकेंट रहेगा। सो आप यहाँ से कुछ भी यूज़ कर सकते हो, बट चूँकि मेरा फोकस मेनली उनके ऊपर रहता है जो बहुत महंगी महंगी कोचिंग अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, और आपको महंगी कोचिंग करने की टू बी फ्रैंक ज़रूरत भी नहीं है। Here I would tell you very short and simple step कि आप प्री के लिए क्या करो, मेंस के लिए क्या करो। ना देखो, चूँकि economy, uh, is a conceptual subject, तो काफ़ी लोग ऐसे होंगे जो मे बी सिर्फ बुक से ना पढ़ पाएँ, बुक से कॉन्सेप्ट ना समझ पाएँ, तो उनको क्या करना है कि मृणाल सर के चैनल पे जाना है। इनकी जब आप प्लेलिस्ट खोलोगे तो प्लेलिस्ट में आपको ये एक, अ, ये प्लेलिस्ट मिलेगा। इसमें I think कि 50 से 60 लेक्चर हैं, और 50-60 लेक्चर में से काफ़ी लेक्चर ऐसे हैं जो पुराने होंगे, पुराने इन द सेंस कि पुराने करंट अफेयर होंगे, उनको आपको फोकस नहीं करना है। यहाँ पे सिर्फ आपको कंसेप्ट पे फोकस करना है, कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग लेनी है, कैसे आरबीआई अपनी मॉनेटरी पॉलिसी को इम्प्लीमेंट करती है, कैसे फिस्कल पॉलिसी इम्प्लीमेंट होता है, बजट के अलग अलग कंपोनेंट्स क्या हैं, एफ आर बी एम क्या है, जो एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग होती है ना, उसको आपको लेना है। इसके बाद आपको विवेक सिंह की इंडियन इकॉनमी पढ़नी है। ये दो चीज़ करना है फॉर योर कंसेप्चुअल पार्ट। इसको करने के बाद आपको क्या करना है, मैंने इकॉनमी की active recalling pdf prepare की है, आपको उसको पढ़ना है। सो ये आपके रिसोर्सेज हो गए, कैसे पढ़ना है क्या पढ़ना है हम उसको आगे देखेंगे, बट फिलहाल के लिए आप ये देखो कि आपको रिसोर्सेज कौन कौन से यूज़ करने हैं। मृणाल सर के free lectures for conceptual understanding, उसके बाद आप विवेक सिंह को पढ़ोगे, ये आपको प्री में भी काम देगा, ये आपको मेंस में भी काम देगा, बिकॉज मल्टीपल चैप्टर्स यहाँ पे दिए गए हैं जो डायरेक्टली आपके मेंस के सिलेबस से अलाइन करते हैं। एंड लास्टली जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, and this is the game changer, in fact I would say कि यही आपका रिवॉर्ड है जो मैं बात कर रहा था, दी एक्टिव रिकॉलिंग pdf। और इसी pdf को प्रिपेयर करने में इतना ज़्यादा टाइम लग गया। इसमें क्या रेफ़र करना है, कैसे रेफ़र करना है, इसको हम आगे देखेंगे। तो देखो ये आपके प्री का रहा, इसके बाद प्रीलिम्स में आपको करंट कहाँ से पढ़ना है, मंथली मैगजीन या फिर yearly compilation. I would say कि आप दोनों कर लो, मंथली प्लस ईयरली। अगर आपका मंथली अच्छा रहेगा तो ईयरली में बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं लगती है। And here I would say कि विजन IAS करना, आ, देखो क्वेश्चन कितने आते हैं कितने नहीं आते हैं, बहुत सब्जेक्टिव है, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि विजन से क्वेश्चन नहीं आ रहा है तो कहीं और से क्वेश्चन आएगा। न्यूज़पेपर आप पढ़ सको तो डेली पढ़ लो, एटलीस्ट आप एडिटोरियल्स पढ़ लो और हेडलाइंस पढ़ लिया करो कि न्यूज़ में चल क्या रहा है, सो that जब आप मंथली मैगजीन पढ़ो, आप ईयरली कंपाइलेशन पढ़ो, तो आप न्यूज़ को रिलेट कर पाओ और ईजिली चीज़ें आपको याद रहें। इसके बाद जो सेकंड रिसोर्स है आपका वो है इकोनॉमिक सर्वे। ये आपके प्री में भी काम देगा, ये आपके मेंस में भी काम देगा। प्री में कहाँ पे काम देगा, बहुत प्री में क्वेश्चन ट्रेंड वाइज पूछे जाते हैं कि इसका ट्रेंड कैसे बदल रहा है, उसका ट्रेंड कैसे बदल रहा है। कुछ की टर्म्स आते हैं, कुछ स्कीम्स आते हैं, वहाँ पे आपको सर्वे काम देता है। और मेंस में तो यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इनफैक्ट इकोनॉमिक सर्वे का हर एक चैप्टर पोटेंशियल क्वेश्चन होता है मेंस के लिए। दैट इज़ वाई मेंस के लिए सिर्फ आपको इकोनॉमिक सर्वे प्रिपेयर नहीं करना है, इसके प्रॉपर नोट्स भी प्रिपेयर करने हैं, जैसे मैंने यहाँ पे बताया है। इस तरीके से आपको इकोनॉमिक सर्वे को नोट डाउन करना है। बाकी हम इकोनॉमी के मेंस के रिसोर्स की बात करें तो पहले हम सिलेबस देखते हैं। Indian economy, issue related to planning, mobilisation of resources, growth development, inclusive growth, government budgeting, major cropping pattern, different types of irrigation, transportation and marketing of agriculture produce, direct indirect farm subsidies, MSP, PDS, food processing, land reform, effect of liberalisation, infrastructure, investment model. इन सारे कीवर्ड्स पे, इन सारे पॉइंटर्स पे आपको नोट्स प्रिपेयर करने हैं। नोट्स आपको कहाँ से मिलेगा? पहला रिसोर्स आपका ये हो गया, यहाँ पे आपको नोट्स मिलेगा। दूसरा रिसोर्स आपका सर्वे हो गया, तीसरा आपका करंट हो गया और चौथा आपका विजन का वैम हो गया। इन तीन चार रिसोर्सेज को मिला के आपको मेंस के नोट्स प्रिपेयर करने हैं। और यहीं पे डिफरेंस आता है जो मैं बता रहा था कि प्री की तैयारी अलग होती है, मेंस की तैयारी अलग होती है। तो ये आपकी बिल्डिंग हो गई, आपने कंसेप्ट पढ़ा, कंसेप्ट पढ़ने के बाद उसका यहाँ पे एप्लीकेशन करोगे और इसी एप्लीकेशन के बेसिस पे आप इकोनॉमिक सर्वे पढ़ोगे कि कौन से क्वेश्चन पी वाई क्यू में पूछे जा रहे हैं, कैसे क्वेश्चन फ्रेम किए जा रहे हैं, उस हिसाब से आप सर्वे से कंटेंट उठाओगे, अपने नोट्स में ऐड करोगे एंड उसी हिसाब से आप विजन की वैम पढ़ोगे और करंट अफेयर से वैल्यू एडिशन करोगे। सो ये आपके रिसोर्स हंटिंग का पूरा सॉल्यूशन रहा कि आपको कौन सा रिसोर्स कहाँ से यूज़ करना है और कितने हद तक यूज़ करना है। नाउ I know कि इसके बाद भी बहुत सवाल आएगा कि हम ये रिसोर्स यूज़ कर सकते हैं क्या, हम नितिन सिंघानिया यूज़ कर सकते हैं, हम श्री राम आई ए एस यूज़ कर रहे हैं तो हम उसको यूज़ कर सकते हैं क्या। अ, जैसा मैंने ऊपर बोला कि इकॉनमी में आप कुछ भी यूज़ कर सकते हो, कंसेप्ट कहीं नहीं बदलता है, बस आपको ये फोकस करना है, आपके माइंड में सिर्फ ये टारगेट होना चाहिए कि आपका कंसेप्ट क्लियर है कि नहीं क्लियर है। ये मैटर बिल्कुल भी नहीं करता है कि आप अपने कंसेप्ट को श्री राम आई ए एस से क्लियर कर रहे हो या फिर मनोराज सर से कर रहे हो। अल्टीमेटली आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, that's it. Until now we have addressed 2 out of 3 most important dilemma, uh, I would say constraint in your preparation. The first one is कि how to get more out of your preparation, in fact how to actually prepare the subject, कैसे हम प्री को प्रिपेयर करें एंड कैसे हम मेंस को प्रिपेयर करें। And the second one is about resource allocation, uh, what we have to use for prelims and what we have to use for mains. Now the third and the most important problem, and, uh, I would say कि this is the ultimate roadblock in your preparation which you have to address: read, revise and remember. Now कैसे पढ़ना है ये देखने से पहले हम ये देखें कि किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, किस टाइप के कंटेंट को हमको प्रिपेयर करना है। जब हमारा ये चीज़ सॉर्टेड रहेगा तभी हम ये देख पाएंगे कि हमको पढ़ना कैसे है। फॉर एग्जांपल आप इकोनॉमिक्स को ही देखो, यहाँ पे मान लो आप दो एग्ज़ाम दे रहे हो, एक आप स्टेट पीसीएस को ही दे रहे हो और एक आप upsc दे रहे हो। सब्जेक्ट सेम है, सब्जेक्ट इकोनॉमिक्स ही है, बट वहीं स्टेट पीसीएस में क्वेश्चन अलग तरीके से पूछा जाता है, upsc में क्वेश्चन अलग तरीके से पूछा जाता है। So depending upon the subject, depending upon the requirement of the syllabus, you have to realign your preparation. UPSC की हम स्पेसिफिकली बात करें तो upsc के जो टाइप ऑफ क्वेश्चंस होते हैं, या तो वो कंसेप्चुअल आते हैं या तो वो करंट बेस्ड आते हैं। In fact I would say कि कंसेप्चुअल कम करंट बेस्ड क्वेश्चन आते हैं। फॉर एग्जांपल 2022 में एक एफडीआई से क्वेश्चन आया था और उस टाइम पे ई कॉमर्स पॉलिसी आई थी, इसीलिए एफडीआई से क्वेश्चन पूछा गया था। सो बोलने को ये क्वेश्चन करंट का है, बट जो क्वेश्चन पूछा गया, जो क्वेश्चन का कंटेंट था वो कंसेप्चुअल था। लेट मी शो यू, यहाँ पे देखो कुछ आपके सामने क्वेश्चन है and these are the prelims question. इसी के बाद ये देखो आपका एक, एक ये मेंस का क्वेश्चन, मेंस 2024 में पूछा गया था। Now let us see first hour how to read. This will make your base, make your foundation, because economics is a interlinking subject. यहाँ पे कॉज एंड कॉन्सिक्वेंसेस बहुत होते हैं, कुछ एक चीज़ होता है जिसकी वजह से दूसरा कुछ होता है। So first you have to understand the subject, understand the concept. Second, आपको कॉन्सेप्ट को लिंक करना पड़ेगा एक कॉन्सेप्ट को दूसरे कॉन्सेप्ट से। And the third one is application of concept. जब तक आपका ये दो पार्ट सॉर्टेड नहीं रहेगा आप अप्लाई नहीं कर पाओगे। ये कॉन्सेप्ट आपका मेंस में हेल्प करेगा, बाकी ये जो कंसेप्चुअल बिल्डिंग है, जो फाउंडेशन बिल्डिंग है, ये आप प्री के टाइम पे करते हो। Let me demonstrate this live कि आपको पढ़ना कैसे होता है, and let me teach you one of the most important topic of economics, that is inflation. ना यहाँ पे हम इन्फ्लेशन के कॉन्सेप्ट को ब्रीफली समझेंगे और जो इसके आसपास के इंटरलिंकिंग टॉपिक है ना, उनको हम यहाँ पे रिलेट करेंगे। सबसे पहले इन्फ्लेशन होता क्या है, बहुत बेसिक टर्म्स में बताऊँ, बहुत रॉ टर्म्स में, तो लेट्स से कि आप अक्टूबर में गए थे प्याज लेने, तब आपको पचास रुपये में एक किलो प्याज मिला था। उसके एक महीने बाद जब आप नवंबर में लेने गए प्याज, तब आपने देखा कि जो एक किलो प्याज आपको अक्टूबर में पचास रुपये मिल रहा था, वही एक किलो प्याज नवंबर में सौ रुपये का हो गया और आपके पास आपकी जेब में सिर्फ सौ रुपये हैं। तो अक्टूबर में जो प्याज आप सौ रुपये में दो किलो ले पा रहे थे, वही नवंबर में सौ किलो में सिर्फ एक किलो ले पाओगे। सो जो ये प्राइस इंक्रीज़ हुआ है ना, इसी को कहते हैं हम इन्फ्लेशन। पहला कॉन्सिक्वेंस आप यहीं पे देख लिए कि जब प्राइस इंक्रीज़ होता है तो आपका परचेजिंग पावर कम हो जाता है। जहाँ पहले सौ रुपये में आप दो किलो ख़रीद पाते थे, अब सौ रुपये में सिर्फ आप एक किलो प्याज खरीद पाए हो। ना देखो यहाँ पे जो प्राइस इंक्रीज़ हुआ है ये रातों रात नहीं हुआ है, इसके पीछे बहुत से फैक्टर्स होते हैं, मनी, डिमांड, सप्लाई, पॉलिसीज़। अब यहाँ देखो आपने प्याज ख़रीदा, आप कितना प्याज ख़रीदोगे, आप एक किलो ख़रीदोगे, दो किलो ख़रीदोगे, बट दुकानदार के पास तो पचास किलो, सौ किलो प्याज होता है। सो जो महंगाई आप एक्सपीरियंस करते हो, जो आपने यहाँ पे एक्सपीरियंस की, उसको हम कहते हैं कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। बट जो महंगाई उस दुकानदार को अफेक्ट करेगी उसको हम कहते हैं होलसेल प्राइस इंडेक्स, क्योंकि दुकानदार होलसेल में सामान ख़रीदता है। ये चीज़ें क्लियर हैं। नाउ यहाँ पे हमने बात की कि मनी, डिमांड, सप्लाई, पॉलिसीज़ का इंटरप्ले होता है और इन्हीं इंटरप्ले की वजह से इन्फ्लेशन होता है। क्या इंटरप्ले होता है, कैसा इंटरप्ले होता है, इसको हम बहुत ही सिंपल वर्ड में समझे तो आप ये मान लो कि एक सीसॉ है, सीसॉ में एक तरफ डिमांड बैठा है, दूसरी तरफ सप्लाई बैठा है। मान लो मार्केट में सप्लाई बहुत लिमिटेड है। क्यों लिमिटेड है इसकी बात हम बाद में करेंगे, बहुत रीज़न होता है लिमिटेड होने का, बट अभी सिर्फ इतना हम देखते हैं कि मार्केट में प्याज जो है बहुत लिमिटेड है, सिर्फ एक किलो प्याज मार्केट में है। तो आप प्याज लेने मार्केट गए, आप कहोगे मैं पचास रुपये में दूंगा एक किलो, आपके बगल वाला आके कहेगा कि तुम पचास दे रहे हो तो मैं साठ दूंगा।
फिर आप कहोगे तुम साठ दे रहे हो तो मैं सत्तर दूंगा। इस तरीके से उस एक किलो प्याज की प्राइस जो पचास रुपये थी वो सत्तर रुपये हो गई। एंड इसको हम कहते हैं डिमांड पुल इन्फ्लेशन। जब आपके हाथ में पैसा ज़्यादा होता है और सप्लाई कम होता है, उस टाइम पे जो इन्फ्लेशन होता है आपकी डिमांड की वजह से, उसको बोला जाता है डिमांड पुल इन्फ्लेशन। डिमांड की वजह से इन्फ्लेशन आ रहा है। यहीं पे आप दूसरा केस देखो, मान लो जहाँ पे प्याज उगता है वहाँ पे ड्रॉट आ गया, वहाँ पे फ्लड आ गया, तो प्याज की सप्लाई कम हो जाएगी। मान लो तेल के दाम बढ़ गए, तो जो प्याज लाने वाली गाड़ी पहले हज़ार रुपये में पचास किलो प्याज लेके आ रहा था, अब वही पचास किलो प्याज लाने के लिए उसको दो हज़ार रुपये देना पड़ेगा तेल का। सो यहाँ पे जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है वो बढ़ गया। अब जब दुकानदार को ये महंगा पड़ा तो दुकानदार क्या कहेगा कि ये महंगाई कंज्यूमर के ऊपर शिफ्ट कर देगा। तो जो प्याज पहले पचास रुपये में आ रहा था, due to increase in cost of production, due to increase in fuel price, ये दुकानदार सत्तर रुपये में कर देगा। इसको हम कहते हैं कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन। नाउ यहाँ हमने दो चीज़ें समझ ली, एक इन्फ्लेशन होता है मार्केट में, वो क्यों होता है? जब डिमांड बढ़ जाता है तब होता है, जब कॉस्ट बढ़ जाती है तब होता है। डिमांड कैसे बढ़ती है? जब आपके हाथ में पैसा हो। जब आपके हाथ में पैसा रहेगा तभी तो आप पैसा दे पाओगे। पैसा कैसे आपके हाथ में आता है? गवर्नमेंट की अलग अलग पॉलिसीज़ होती हैं। हमने बात की ना कि पॉलिसीज़, तो गवर्नमेंट के अलग अलग पॉलिसीज़ की वजह से आपके हाथ में पैसा आ सकता है, आपकी परचेजिंग पावर बढ़ सकती है। फॉर एग्जांपल गवर्नमेंट ये बोल दे कि टैक्स आपको कम देना है, तो टैक्स बचा आपका, जेब में आपके पैसा आएगा तो आप पैसा खर्च करोगे। फॉर एग्जांपल गवर्नमेंट इकॉनमी में फिस्कल स्टिमुलस दे रही है, इकॉनमी में मनी पंप कर रही है, तो आपके हाथ में पैसा आएगा, आपके हाथ में पैसा आएगा तो इन्फ्लेशन बढ़ेगा। एंड जब इन्फ्लेशन बढ़ता है तो आपकी रूपी की जो वैल्यू होती है वो डेप्रिशिएट होती है। डेप्रिशिएट मतलब आपके रुपए की वैल्यू घटने लगती है। क्यों घटने लगती है? जैसे आप यहाँ पे समझो, यहीं पे देख लो, पहले पचास रुपये में आप एक किलो प्याज खरीद रहे थे, अब वही एक किलो प्याज के लिए आपको सत्तर रुपया देना पड़ेगा। यहाँ पे आपके रुपए की वैल्यू कम हुई ना, उसी हिसाब से आप इसको इंटरनेशनल टर्म्स में समझो। जब हम ये बोलते हैं कि हमारा रुपी डेप्रिशिएट हो रहा है तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमारी जो करेंसी है वो वीक हो रही है। फॉर एग्जांपल पहले आपको एक डॉलर ख़रीदने के लिए अस्सी रुपये देना पड़ता था, बट वहीं अब आपको एक डॉलर ख़रीदने के लिए सौ रुपये देने पड़ेंगे। नाउ रूपी हमारी कितनी डेप्रिशिएट हुई है, कितनी वीक हुई है, ये हमको कैसे पता चलेगा? यहाँ पे हम दो तरीक़ों की बात करते हैं, एक है नीर, दूसरा है रीर। नीर मतलब होता है नॉमिनल इफ़ेक्टिव एक्सचेंज रेट और रीर मतलब होता है रियल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट। नाम से यहाँ पे क्लियर है, यहाँ पे नॉमिनल की बात कर रहा है, यहाँ पे रियल की बात कर रहा है। सिंपल टर्म्स में समझे तो नीर मतलब ये होता है कि आपकी करेंसी बाकी बास्केट ऑफ करेंसी, बाकी डिफरेंट करेंसी जो दुनिया में है, डॉलर, यूरो, येन, उनसे कितना स्ट्रॉन्ग है या कितना वीक है। अगर नीर हमारा ऊपर जाता है तो हम ये कहेंगे कि हमारा जो रूपी है वो स्ट्रॉन्ग हो रहा है, मतलब एप्रिशिएट हो रहा है। और नीर हमारा नीचे जाता है तो हम ये कहेंगे कि जो हमारा रूपी है वो डेप्रिशिएट हो रहा है। चूँकि ये नॉमिनल है इसलिए हम यहाँ पे इन्फ्लेशन को जोड़ते नहीं है।
जब हम रियल की बात करते हैं तो यहाँ पे हम इन्फ्लेशन को ऐड करते हैं, यहाँ पे इन्फ्लेशन हम एडजस्ट करते हैं। क्यों ऐड करते हैं? क्योंकि इन्फ्लेशन जो है वो हमारे एक्सपोर्ट्स को इम्पैक्ट करता है। इन्फ्लेशन बताता है कि जो हमारा एक्सपोर्ट है वो कितना कम्पिटिटिव है। यूएसए को, यूके को, जापान को हमारा जो सामान है वो कितना अफोर्डेबल लग रहा है, कितना कम्पिटिटिव लग रहा है। इसको देखने के लिए हमको एक्सचेंज रेट को इन्फ्लेशन से एडजस्ट करना पड़ता है। सिंपल सी बात है कि मान लो इंडिया में इन्फ्लेशन बाकी देशों से ज़्यादा है, इसका मतलब ये हुआ कि इंडिया का सामान जो है वो बाहर वालों को महंगा लगेगा, तो हमारा जो ट्रेड कम्पिटिटिवनेस है ना वो रिड्यूस हो जाएगी। इंडिया अपना ट्रेड कम्पिटिटिवनेस जो है वो लूज़ करेगी, इंडिया का ट्रेड कम्पिटिटिवनेस जो है वो वीक हो जाएगा। अब यहाँ पे समझ में आ गया ना आपको कि जो इन्फ्लेशन है वो इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट को कैसे अफेक्ट करता है। इन्फ्लेशन जो है वो एक्सपोर्टर के लिए ख़राब होता है। इनफैक्ट इन्फ्लेशन जो है वो इम्पोर्टर को भी हर्ट करता है, क्योंकि इन्फ्लेशन रूपी को हमारे डेप्रिशिएट करेगा और जब हमारा रूपी डेप्रिशिएट होगा तो जो इम्पोर्टर है उसको ज़्यादा रुपीज़ खर्च करना पड़ेगा to buy same amount of goods in euro और डॉलर्स। फॉर एग्जांपल पहले एक डॉलर जो है सत्तर रुपये का था, अब एक डॉलर जो है वो अस्सी रुपये का हो गया। बट अगर हम कंपेयर करें इम्पोर्टर और एक्सपोर्टर को तो ज़्यादा प्रॉब्लम किसको होगी? ज़्यादा प्रॉब्लम रूपी के वीक होने से इम्पोर्टर को होगी, क्योंकि उसके लिए सामान तुरंत महंगा हो जाएगा। एक्सपोर्टर को हो सकता है फिर भी कुछ फ़ायदा हो जाए। फॉर एग्जांपल बाकी जो कंपेटिटर नेशन है उनसे मान लो इंडिया का इन्फ्लेशन थोड़ा कम है, तब भी एक्सपोर्टर अपना सामान एक्सपोर्ट करेगा, बट इम्पोर्टर को तुरंत प्रॉब्लम होगी। सो आप इस पूरे कंडीशन से क्या समझ पाए कि इन्फ्लेशन किसी को फ़ायदा देता है, किसी को नुकसान देता है, बट ना तो बहुत ज़्यादा होना अच्छा है किसी के लिए, ना ही बहुत कम होना अच्छा है किसी के लिए। दैट इज़ वाई इन्फ्लेशन कितना रहना चाहिए इसके बीच में एक बैलेंस मेंटेन करना है। और बैलेंस कौन मेंटेन करता है? आरबीआई, गवर्नमेंट, दोनों मिलके। दोनों ने मिलके एक मिडिल ग्राउंड निकाला है कि जो इन्फ्लेशन है वो चार परसेंट प्लस माइनस दो होना चाहिए। दैट मीन्स कि इन्फ्लेशन जो है वो दो परसेंट से छः परसेंट तक वेरी कर सकता है। ये एक बैंडविड्थ है। इन्फ्लेशन बढ़ता क्यों है? यहाँ पे हमने देखा डिमांड पुल, कॉस्ट पुश, और डिमांड कैसे आएगी जब हम फिस्कल स्टिमुलस देंगे। फिस्कल स्टिमुलस कैसे आएगी? मान लो गवर्नमेंट मनी पंप कर रही है, मनी कैसे पंप करेगी? वो पब्लिक से बाय कर सकती है, बैंक से बोरो कर सकती है, या फिर मनी को प्रिंट कर सकती है। नाउ देखो गवर्नमेंट जब मनी पब्लिक से बोरो करेगी तब नया मनी मार्केट में नहीं आ रहा है, बहुत ज़्यादा इन्फ्लेशन नहीं बढ़ेगा। बट वहीं अगर गवर्नमेंट मनी को प्रिंट करने लगेगी तब नया मनी मार्केट में आ रहा है, और जितना ज़्यादा मनी मार्केट में आएगा उतना ज़्यादा इन्फ्लेशन बढ़ेगा। यहाँ देखो हमने समझा ना, जितना ज़्यादा आपके हाथ में पैसा रहेगा उतना इन्फ्लेशन बढ़ेगा। और मान लो गवर्नमेंट बैंक से बोरो कर रही है तो इससे क्या होता है, बैंक के पास इकॉनमी में पैसा घुमाने के लिए बैंक के पास पैसा कम होगा, इकॉनमी में जो पैसा घुमाती है बैंक वो लिमिटेड हो जाएगा, और इसी सिचुएशन को हम लोग कहते हैं क्राउडिंग आउट। बैंक जो है वो पैसे से पैसा बनाती है।
बैंक के पास पैसा होता है, बैंक पैसा आपको देगी, आप फिर बैंक में जमा करोगे, इसी के थ्रू मनी जो है जनरेट होता है। एंड इसी पूरे कॉन्सेप्ट को हम लोग कहते हैं मनी मल्टीप्लायर। जितना बैंक में पैसा जमा करोगे उतना ही बैंक के पास ज़्यादा पैसा आएगा और उतना ही बैंक आपको ज़्यादा पैसा दे पाएगी। बट मान लो ये पैसा आपके जगह गवर्नमेंट को चला जाएगा तो मनी मल्टीप्लायर जो है वो भी कम होगा, इसके साथ साथ क्राउडिंग आउट इफेक्ट भी आएगा, मतलब बिजनेसेस को पैसा देने के लिए, आम जनता को पैसा देने के लिए बैंक के पास पैसा नहीं रहेगा। सो इन्हीं सबको सॉल्व करने के लिए आरबीआई और गवर्नमेंट ने एक, एक थ्रेशोल्ड बनाया है कि जो इन्फ्लेशन है वो दो परसेंट से छः परसेंट के बीच में रहना चाहिए। मान लो इस क्राइटेरिया से ऊपर नीचे जाता है तो आरबीआई कुछ स्टेप लेगी, गवर्नमेंट कुछ स्टेप लेगी। Tight hawkish money policy, policy rates को बदला जाएगा, ओपन मार्केट ऑपरेशन कंडक्ट करेगी आरबीआई। टाइट या हॉकिश मनी पॉलिसी क्या होता है, जैसे नल को टाइट कर देना ना, उसी तरह बैंक मार्केट में कितना पैसा डालेगी उसको टाइट कर देना। ये कैसे आरबीआई करती है, रेपो रेट बढ़ा देती है सो that जो बोरोइंग है वो एक्सपेंसिव हो जाए, लोन महंगा हो जाए तो लोग कम स्पेंड करें। जब लोग स्पेंड कम करेंगे तो डिमांड कम होगी, जब डिमांड कम होगी तो जहाँ पे पहले आप एक किलो प्याज के लिए सत्तर रुपया दे रहे थे, वापस आप साठ रुपया दोगे, जिससे क्या हुआ, इन्फ्लेशन जो है वो कंट्रोल में आया। उसी तरह जो रिजर्व रेशियोज़ होता है C R R, S L R, उसको टाइट कर देना, उसको इंक्रीज़ कर देना सो that bank के पास ज़्यादा पैसा हो और बैंक कम लेंड कर पाए। इसके बाद जैसे स्टरलाइजेशन, ओपन मार्केट ऑपरेशन को कंडक्ट करना, जैसे हमने यहाँ पे देखा ना, रीर नीर करेंसी आपका वीक हो रहा है। करेंसी वीक कैसे होगा, मान लो इंडिया में बहुत ज़्यादा डॉलर आ गया, बहुत ज़्यादा फॉरेन मनी आ गया। अब जब मार्केट में लिक्विडिटी ज़्यादा हो जाएगी तो इन्फ्लेशन बढ़ जाएगा। इसी लिक्विडिटी को सक करने के लिए स्टरलाइजेशन होता है। आप ऐसा समझ लो कि ये एक स्पंज है और जो एक्सेस लिक्विडिटी है, एक्सेस लिक्विड है, उसको सोक कर लेता है। आरबीआई क्या करेगी, आरबीआई गवर्नमेंट सिक्योरिटी सेल करेगी और जो लिक्विडिटी है उसको सक करेगी, जो एक्सेस मार्केट में पैसा है ना उसको खींच लेगी। इससे क्या इन्फ्लेशन जो है ना वो कंट्रोल में आ जाएगा। गवर्नमेंट क्या कर सकती है, गवर्नमेंट टैक्सेस मान लो बढ़ा दे, जो आपकी सैलरी मान लो टैक्स कटने के बाद पहले एक लाख मिलती थी, अब आपको अस्सी हज़ार मिलेगा। आपके हाथ में कम पैसा होगा तो आपका डिमांड कम हो जाएगा, जब डिमांड कम हो जाएगा तो इन्फ्लेशन अपने आप कंट्रोल में आ जाएगा क्योंकि आपकी स्पेंडिंग कम हो जाएगी। सो इस तरीके से गवर्नमेंट और आरबीआई मिलकर इन्फ्लेशन कंट्रोल करते हैं। इसी का अपोजिट होता है डिफ्लेशन। डिफ्लेशन में क्या होता है, जो यहाँ पे स्टेप लिया जा रहा है ना, इसी का उल्टा लिया जाएगा। सो यहाँ मैंने आपको बहुत शॉर्ट में इन्फ्लेशन को समझाया, इन्फ्लेशन कॉन्सेप्ट को आपको रिवाइज कराया है। अब देखो पीवाईक्यूज में पूछा क्या गया था, एक बार हम देखते हैं। Which of the following activities of RBI is considered to be the part of sterilization? Conducting open market operation, oversight of settlement and payment system, debt and cash management for central and state government, regulating the function of NBFCs. अभी हमने ऊपर पढ़ा स्टरलाइजेशन क्या होता है, ओपन मार्केट ऑपरेशन होता है, एक्सेस लिक्विडिटी को सक करना, इसका हो जाएगा A. Next one, in India which one of the following is responsible for maintaining stability by controlling inflation? Department of Consumer Affairs, Expenditure Management Commission, Financial Stability and Development Council, RBI.
अभी हमने देखा आरबीआई और गवर्नमेंट मिलके इन्फ्लेशन को कंट्रोल करते हैं। Next one, with reference to Indian economy consider the following statement. An increase in nominal effective exchange rate indicate the appreciation of rupee. An increase in real effective exchange rate indicate improvement in trade competitiveness. An increase in trend in domestic inflation related to inflation in other countries is likely to cause an increasing divergence between NEER and REER. अभी हमने ऊपर देखा कि अगर नीर ऊपर जाता है इसका मतलब आपकी करेंसी जो है अप्रिशिएट हो रही है, और अगर आपका रीर ऊपर जाता है तो आपका जो ट्रेड कंपेटिटिवनेस है वो वर्स हो रहा है। That means कि जब इन्फ्लेशन बढ़ता है तो नीर और रीर के बीच का डाइवर्जेंस भी बढ़ता है। यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, ये देखो इम्प्रूव नहीं होगा, ये गलत हो जाएगा, इसका मतलब टू गलत हो गया, ये गया, ये गया, ये गया, वन एंड थ्री इसका सही आंसर है। Next one, with reference to the Indian economy consider the following statement. If the inflation is too high, RBI is likely to buy government securities. If the rupee is rapidly depreciating, RBI is likely to sell dollars in the market. If the interest rate in the USA or EU were to fall, that is likely to induce RBI to buy dollars. Now inflation अगर मार्केट में हाई होगा, ऊपर हमने कॉन्सेप्ट अप्लाई किया कि इन्फ्लेशन हाई होता है तो उस वक्त आरबीआई जो है वो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ को सेल करती है, यहाँ बाय लिखा है, ये आपका गलत हो जाएगा। हमने ऊपर ये भी देखा कि जब रूपी डेप्रिशिएट होता है तब आरबीआई क्या करेगी, आरबीआई डॉलर्स को सेल करेगी। And the third thing is जब अब्रॉड में इंटरेस्ट रेट कम रहेगा उस टाइम पे आरबीआई क्या करेगी, डॉलर्स को बाय करेगी। So correct answer is two and three. Next one, which one of the following is likely to be most inflationary in its effect? Repayment of public debt, borrowing from public to finance budget deficit, borrowing from bank to finance budget deficit, creation of new money to finance budget deficit. हमने ऊपर देखा कि मार्केट में जब भी गवर्नमेंट नए पैसे को इंट्रोड्यूस करेगी, पंप करेगी, तब इन्फ्लेशन बहुत तेज़ी से बढ़ेगा। So the correct answer is D, creation of new money. Next one, money multiplier in an economy increases with which one of the following? Increase in CRR, increase in SLR, increase in banking habit of people, increase in the population of country. So हमने ये कॉन्सेप्ट समझा कि बैंक जो है वो पैसे से पैसा बनाती है। जितना लोग पैसा बैंक में जमा करेंगे उतना ज़्यादा मनी क्रिएट होगा, उतना ज़्यादा मनी मल्टीप्लाई होगा। That is why जितना अच्छा बैंकिंग हैबिट होगा लोगों का उतना ही मनी मल्टीप्लायर इंक्रीज होगा। आ, इन दो सब्सिक्वेंट क्वेश्चन को आप खुद सॉल्व कर सकते हो। Please read it and solve it, pause the video and solve it. Now you can see ना कि सिर्फ एक कॉन्सेप्ट देखने से I think कि दस बारह मिनट मैंने इस कॉन्सेप्ट को समझाया होगा, आपके कितने क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व हो जा रहे हैं। And all this concepts are interlinked.
नाउ एक हम मेंस का क्वेश्चन देखते हैं। What are the causes of persistent high food inflation in India? Comment on the effectiveness of monetary policy of the RBI to control this type of inflation. अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपका जो पहला दो स्टेप था, understanding and linking of the concept, इसको यूज़ करना है and then you can apply your concept here. Food inflation कैसे बढ़ता है, जो हमने ऊपर देखा अभी, cost push inflation, demand pull inflation, supply chain मान लो डिसरप्ट हो जा रहा है, मानसून डिपेंडेंसी है, ड्रॉट आ जाना, फ्लड आ जाना, इनपुट कॉस्ट जो है बढ़ जा रहा है, प्रोडक्शन कॉस्ट जो है बढ़ जा रहा है, गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ की वजह से इन्फ्लेशन बढ़ सकता है। तो मल्टीपल कॉज है हाई फूड इन्फ्लेशन के। सेकंड पार्ट क्या पूछ रहा है, effectiveness of monetary policy of the RBI to control this type of inflation. Now this is where you have to pay attention. यहाँ पे इफेक्टिवनेस पूछा है। काफ़ी लोग सिर्फ लिख देते हैं कि आरबीआई कैसे इन्फ्लेशन को कंट्रोल करती है, बट यहाँ पे स्पेसिफिकली पूछा है कि इन्फ्लेशन को नियंत्रित करने में आरबीआई की मौद्रिक नीति की प्रभावशीलता पर टिप्पणी करिए। इफेक्टिवनेस पे आपको टिप्पणी करना है। अब आरबीआई इन्फ्लेशन कैसे कंट्रोल करती है? इंटरेस्ट रेट को बढ़ा के, लिक्विडिटी कंट्रोल करके, रुपी को अप्रिशिएट करके, डेप्रिशिएट करके, इंपोर्ट्स को मैनेज करके। आप इन सब के बारे में लिखोगे। इसके साथ आप ये भी बताओगे कि आरबीआई का जो अलग अलग स्टेप है वो कितना इफेक्टिव है। For example RBI interest rate बढ़ाता है तो कुछ हद तक इन्फ्लेशन कर्व होता है, बट बहुत ज़्यादा इफेक्टिव ये नहीं है। उसी तरह जब लिक्विडिटी कंट्रोल करता है आरबीआई तो इन्फ्लेशन कंट्रोल होता है, बट यहाँ भी बहुत ज़्यादा इफेक्टिव नहीं होता है, बिकॉज फूड इन्फ्लेशन में मॉनेटरी रीज़न के साथ साथ नॉन मॉनेटरी रीजंस भी बहुत ज़्यादा होते हैं। एग्रीकल्चर आउटपुट पुअर हो गया तब इन्फ्लेशन बढ़ जाता है, एग्रीकल्चर है वो मानसून डिपेंडेंट है, सप्लाई चेन बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है, सीजनल फैक्टर्स काफ़ी ज़्यादा हैं। सो आरबीआई के साथ साथ गवर्नमेंट को भी स्टेप लेना पड़ेगा, जो सारे स्ट्रक्चरल बॉटलनेक्स हैं उनको प्लग इन करना पड़ेगा, तभी फूड इन्फ्लेशन जो है वो कंट्रोल में आएगा। सो, जो कॉन्सेप्ट हमने यहाँ पढ़ा उससे हमने मल्टीपल पीवाईक्यू सॉल्व किए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व किए, और उससे हमने 2024 का एक मेंस का क्वेश्चन भी सॉल्व किया। And this is how you should read your content, this is how you should link your concept. Inflation का कॉन्सेप्ट देखो मल्टीपल जगह से रिलेटेड है, demand supply mismatch, demand pull inflation, supply side constraint, cost push inflation, इसके बाद फूड इन्फ्लेशन आपका इससे होगा, स्ट्रक्चरल इशू, स्टोरेज प्रॉब्लम होता है, seasonal factors, weather disruption. So जब सारी चीज़ों को आप मिक्स कर दोगे पूरा आपका ये एक ये वेब बन जाएगा। एंड इसी तरह आप कॉन्सेप्ट को इंटरलिंक करते हो। This is your inflation concept and this is the way you have to read your topics, read your concept. Now after reading, how we have to revise the subject, how to revise.
इसके लिए आपको यूज़ करना है एक्टिव रिकॉलिंग pdf का। पैसिवली पढ़ने से अच्छा ये है कि आप एक्टिवली एंगेज किया करो, जो पढ़ रहे हो उसको याद करने की, उसको समझने की कोशिश किया करो, सो that जो आपको एग्ज़ाम में करना होता है, चाहे प्री में या फिर मेंस में, आप उसको एग्ज़ाम से पहले ही सिमुलेट करते हो। सबसे पहले हम इसकी बात करते हैं। Now this is your active recalling pdf for revision. ये मैंने विवेक सिंह से प्रिपेयर किया है। How to use it, इससे पहले हमने देखा कि आपको मृणाल सर प्लस विवेक सिंह, इनको पढ़ के इनका कॉन्सेप्ट समझना है। लेट्स से फॉर एग्जांपल हमने विवेक सिंह का चैप्टर नंबर वन पढ़ा, फंडामेंटल ऑफ मैक्रो इकोनॉमिक्स। अब हम इस चैप्टर पे आते हैं। This is your first chapter, fundamental of macro economy. इस चैप्टर में जैसे जैसे आप सब सेक्शंस पढ़ते जाओगे, for example 1.1 introduction, 1.2 economic organisation, the three problem, economic system, four sectors of economy, private sector. जैसे आप चैप्टर कंप्लीट कर देना, कॉन्सेप्ट क्लियर कर लेना, now for revision purpose आप इस pdf पे आओगे एंड हर एक क्वेश्चन को आप आंसर करोगे। मैंने इस pdf को इसी हिसाब से बनाया है कि आपके प्री प्लस मेंस दोनों में ये काम दे। For example let me show you, कुछ कॉन्सेप्ट ऐसे हैं, कुछ प्रोसेस ऐसे हैं जिसको सिंप्लीफाई करने के लिए I have displayed some diagrams here. For example types of good, intermediate goods, consumption goods, capital goods, physical goods, financial and intellectual capital. Next one, for example, let us see how to calculate GDP, production method, expenditure method, income method. So in this way, at many places you will find such small details, uh, such small, I would say, compilation diagram for faster active revision. So I hope कि I am, uh, now clear enough कि how you have to use this pdf for revision, for recalling. And the best part is कि इसको पढ़ने के बाद, इसके थ्रू रिवाइज करने के बाद आपको बार-बार बुक्स को रेफ़र नहीं करना पड़ेगा। जिस अंडरस्टैंडिंग से आप इन सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करोगे, इनको आंसर्स करोगे, उन्हीं को आप बार-बार रिवाइज करते रहोगे, तो जो कॉन्सेप्ट समझने के बाद कॉन्सेप्ट को लिंक करने का एंड कॉन्सेप्ट को अप्लाई करने का प्रोसेस है ना, बहुत ही स्मूथ हो जाएगा। It took me multiple hours to prepare this pdf, so utilize it in the best possible way and this will make your learning very fun, very interactive. And आप सिर्फ इसी pdf को पढ़ लोगे तो आपको मृणाल सर का pdf पढ़ने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं होगी, बिकॉज आपका कॉन्सेप्ट जो है ना वो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा और सिर्फ आप इसके थ्रू इकोनॉमी को एक वीक में रिवाइज़ कर लोगे। ये आपका सेकेंड स्टेप रहा, how to revise. And after revising this way it will be cake walk for you to remember any concept in economy. So this is your single and final resource which you can read, remember and revise in one week. यहाँ तो मैंने विवेक सिंह की बात की, बट काफ़ी लोग मृणाल सर की pdf को भी यूज़ करते हैं। सो मैंने मृणाल सर के pdf का ये पिलर वन है, उसका मैंने एक्टिव रिकॉलिंग pdf प्रिपेयर किया है।
और इसको भी मैं Telegram पे डाल दूँगा। पिलर वन को पढ़ने के बाद I think कि दो तीन सौ पेज का पिलर वन है, उसको रीड करने के बाद आप आराम से इस तीस चालीस पेज की pdf को रिवाइज़ कर लोगे तो पिलर वन में जो भी कुछ कॉन्सेप्ट है वो क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। इन दोनों pdf को मैं Telegram पे डाल दूँगा, आप Telegram से डाउनलोड कर लेना। Telegram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और जो पहला पिंड कमेंट रहेगा वहाँ भी आपको Telegram का लिंक मिल जाएगा। So this is how you have to complete your economy. इस तरीके से आप इकोनॉमी पढ़ोगे तो बहुत कम इनपुट दे के मैक्सिमम आउटपुट आप खींच सकते हो। ना आपको प्री में स्ट्रगल करना पड़ेगा और ना ही आपको मेंस में स्ट्रगल करना पड़ेगा। इसके बाद आपका एक टॉपिक बचा हुआ है कि how to cover economic survey. मैं इसके लिए एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा सो that, uh, हम शॉर्ट में बात कर लें कि इकोनॉमिक सर्वे को एग्ज़ाम के पर्सपेक्टिव से आपको कैसे कंप्लीट करना है। इस वीडियो के बाद ही मैं उसको डाल दूंगा and you can easily complete economic survey in, uh, nine ten days. और सिर्फ कंप्लीट नहीं, आप उसको इनफैक्ट एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आप उसको कंप्लीट कर लोगे। So will see that in the next video, but for now I think कि इकोनॉमी कैसे पढ़ना है for pre as well as for mains perspective, scientifically कैसे पढ़ना है, क्या आपका अप्रोच होना चाहिए, वो क्लियर हो गया होगा। I see you in the next video, वहाँ पे हम किसी दूसरे सब्जेक्ट को टैकल करेंगे।